अच्छा एक बार मैं चेक कर लेता हूं। ग्रेट, बहुत अच्छे। एक बार कमेंट कर दो यार सभी लोग, जल्दी से कमेंट करो। जय हिंद। स्टार्ट करेंगे क्लास को, ठीक है। ओके, आवाज आ गई है, आवाज ठीक आ रही है, ग्रेट, बहुत अच्छे। चलो let's start. So thought of the day क्या कहना चाह रहा है, mistakes are the stairs we climb to reach success. बेटे अगर आपको कामयाबी पानी है तो गलतियां करनी पड़ती हैं, और जो गलतियां नहीं करता है वो ये सोचता है ना कि अगर मैं गलती नहीं करूंगा तो मैं सक्सेस हो जाऊंगा। बिना गलती करे आप कभी सक्सेस की तरफ नहीं पहुंच पाएंगे या सक्सेस आपको नहीं मिलेगी, ठीक है ना। और जिस इंसान ने जिंदगी में गलतियां नहीं की, गलतियां करने का मतलब ये नहीं कि रोज रोज बस उठा के घर में गलतियां गलतियां करते रहोगे, ऐसा नहीं है, ठीक है। गलती करने का मतलब है कि कुछ नया करने गए थे लेकिन कुछ ऐसा हो गया कि जो गलत हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो वो आपको सक्सेस की तरफ ले जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और लेकर आता हूं। आज मैं trigonometry पढ़ा रहा हूं, जो मेरा टारगेट है वो cds के लिए है और SSC के लिए भी है, ठीक है। नेक्स्ट, अब सबसे पहले तो मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा सिंपल सी कुछ चीजें जिनके बारे में आपको समझना थोड़ा सा जरूरी है, तभी आगे के क्वेश्चंस आप कर पाओगे। आपको सबसे पहले तो ट्रिग्नोमेट्रिक जो वैल्यूज होती है, त्रिकोणमितीय जो वैल्यूज होती हैं, जो आपकी त्रिकोणमितीय मान होते हैं, वो आपको पता होना चाहिए। I think मुझे लगता है सभी को पता भी है, है ना। अभी हम नॉर्मली सिर्फ बात करेंगे किसकी, सिर्फ जीरो डिग्री की, थर्टी डिग्री की, फोर्टी फाइव डिग्री की, सिक्सटी डिग्री की और नाइन्टी डिग्री की। इसके अलावा अभी हम किसी की बात नहीं करेंगे, अभी सिर्फ नॉर्मल वैल्यूज पर बात करेंगे। इसके अलावा आपको और भी बहुत सीखने हैं, fifteen degree, seventy five degree, eighteen degree, thirty six degree, fifty four degree, seventy two degree, ये सब आपको सीखने हैं और भी मैं आपको सिखाऊंगा। तो ये तो जो होता है कि आप सिंपली सीखते हो, काफी लोगों को याद भी हो जाती है, लेकिन कई बार इनमें बड़ी दिक्कत आती है और SSC इसमें मेंस में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछता है, इससे मेंस में इससे क्वेश्चंस आ जाते हैं इन वैल्यूज से जो आपसे सॉल्व नहीं हो पाते हैं। और एक बात ध्यान रखना, trigonometry जितना अच्छे से समझोगे, हाइट एंड डिस्टेंस आपको उतनी ही अच्छी समझ में आएगी, ठीक है। तो चलिए, तो सबसे पहले तो आप लोगों को वैल्यूज पता ही है, जिसको नहीं पता है मुझे एक बार बता दीजिए कमेंट करके, प्लीज जल्दी करें, कमेंट करके बताइए क्या वैल्यू समझ में आती है। मनीषा वेरी गुड नून, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता हूं मैं, एक बार पहले क्वेश्चंस ले लेता हूं कुछ सिंपल सिंपल से। जैसा पहला क्वेश्चन है, लेकिन हाँ उससे पहले एक रूल और बताऊंगा जिसको हम बोलते हैं componendo and dividendo rule. Componendo and dividendo rule. अब ये रूल क्या है, जिसको हिंदी में हम बोलते हैं योगांतर अनुपात, योगांतर अनुपात नियम कह लो या निष्पत्ति कह लो, कुछ भी कह लो, ठीक है। हिंदी में दो तरीके से आती है। अब योगांतर अनुपात नियम क्या है, इसके वर्ड को समझना। ये जो वर्ड है इसका संधि विच्छेद अगर हम करेंगे तो योग आएगा और क्या आएगा, अंतर।
योग और अंतर, और उसका क्या लेंगे हम, अनुपात लेंगे। आप लोगों को काफी टीचर्स ने पढ़ाया होगा और सिखाया होगा कि योगांतर अनुपात होता क्या है, कैसे लगाते हैं, वो भी सिखाया होगा, लेकिन मैं आपको आज ये भी सिखाऊंगा कि ये आखिर बनता कैसे है, ठीक है, क्योंकि आदत है मेरी, मैं हमेशा डीप में लेकर जाता हूं, उसके बाद ही मैं बाकी चीजों को बताता हूं। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो रूल लगता किस पर है? हमेशा यह प्रोपोर्शन पे लगता है। प्रोपोर्शन क्या होता है, जिसको हम हिंदी में समानुपात बोलते हैं। समानुपात क्या है? जब दो अनुपात समान होते हैं, लाइक ए रेशियो बी जब बराबर हो जाएगा किसके, सी रेशियो डी के बराबर हो जाएगा। अब ये एक अनुपात ये है, एक अनुपात ये है, और दोनों कैसे हैं, बराबर हैं, तो ये क्या बन गया बेटे, समानुपात बन गया। जैसा कि आप लोगों को पता है कि ए रेशियो बी को क्या मैं ए अपॉन बी लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं भाई। रेशियो, फ्रैक्शन, परसेंटेज ये सभी एक ही तो है, ठीक है। उसके बाद इसको मैं क्या लिख सकता हूं, सी अपॉन डी लिख सकता हूं। तो एक रेशियो ये रहा, एक रेशियो रहा है, दोनों आपस में क्या बराबर है। अब यहां पर क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन का मतलब है कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल क्या कहता है वो मैं आपको बताता हूं। देखो कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल ये कहता है कि सबसे पहले योग करें, फिर अंतर करें और फिर उसका क्या ले लें, अनुपात ले लें। पहले योग करेंगे, फिर अंतर करेंगे और उसका क्या ले लेंगे, अनुपात ले लेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि ये आपका न्यूमरेटर होता है और ये डिनोमिनेटर, इसको हम अंश बोलते हैं और नीचे वाले को क्या बोलते हैं, हर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हर, ठीक है। तो सबसे पहले न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर को ऐड कर देंगे तो a plus B हो जाएगा, और जो प्रोसेस इस वाले रेशियो के साथ होगा सेम आपको दूसरे वाले रेशियो के साथ करना पड़ेगा, क्योंकि ये रूल प्रोपोर्शन में लगता है, समानुपात में लगता है। प्रोपोर्शन में लगता है तो दोनों तरफ ऐसे ही लगेगा, c plus D यहां पर भी हो जाएगा। उसके बाद ऊपर वाले में से ही नीचे वाले को घटा देंगे, a minus B यहां लगाएंगे और यहां पर भी क्या करेंगे, c minus D. ये हो गया योग और ये हो गया अंतर, योगांतर पूरा हो गया है, अनुपात बाकी है। अनुपात के लिए क्या करेंगे, अनुपात लगा दिया और ये क्या हो जाएगा, बराबर। ये हो गया आपका कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल। ये बन गया आपका क्या, कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल। बच्चों के दिमाग में सबसे पहली बात पता है क्या आती है, वो ये सोचते हैं कि ये रूल हम कहां लगाते हैं, ये रूल हम लगाते कहां हैं और कब लगाना है, तो वो मैं आपको बताऊंगा आगे। क्वेश्चंस मैंने डाल रखे हैं, आज हम प्रैक्टिस भी उसी पर करने वाले हैं, ठीक है। दूसरी चीज, एक बात ध्यान रखना, हमने एक बार कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल लगाया, कभी भी रिपीटेडली दो बार मत लगाना। अगर आप दो बार इसमें, यानी कि एक बार लगाकर आए हो और फिर से इसमें कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा दोगे तो क्या होगा, ऊपर वाले में जैसे ही आप नीचे वाले को जोड़ोगे तो क्या होगा, ऊपर वाले में जैसे ही नीचे वाले को जोड़ोगे बी और बी कट जाएगा, क्या आ जाएगा, टू ए आ जाएगा। ऐसे ही ऊपर वाले में से नीचे वाले को माइनस करोगे तो नीचे क्या आ जाएगा, टू बी आ जाएगा। और सेम प्रोसेस इस तरफ हो जाएगा, टू सी अपॉन में टू डी। तो क्या हुआ, कॉन्टिन्यूस अगर हम कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो रूल लगाते हैं तो ये हमारा यू टर्न हो जाता है, जहां से हम चल के आते हैं और वहीं पहुंच जाते हैं।
तो क्या बात समझ में आई कि कभी भी कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल एक साथ नहीं लगाया जाएगा, रिपीटेडली नहीं लगाना है कि अभी लगाया और फिर से लगा दिया, ध्यान रखना इस बात को। अब ये कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल जो है ये बनता कहां से है और कैसे बनता है, चलिए इस पर हम थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं, सिखा देते हैं आप लोगों को कि आखिर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो रूल क्यों बनाया जाता है और क्यों सिखाया जाता है। ठीक है, हर चीज का जिक्र करता हूं यार, मेरे अंदर आदत है जिसको बुरा लगता हो लगता रहे, I don't care, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने कहा कि हमने यहां पर दो रेशियोज लिए थे, ए अपॉन बी अपॉन में इक्वल्स टू सी अपॉन में डी। एक बार मैंने क्या किया, एक बार मैंने दोनों तरफ प्लस वन कर दिया, दोनों तरफ क्या कर दिया, प्लस वन कर दिया। इधर भी मैंने प्लस वन कर दिया, इस तरफ भी प्लस वन कर दिया। जरा इसको सॉल्व कीजिएगा, ये एक मिक्स फ्रैक्शन बन गया, तो ये बन जाएगा ए प्लस बी अपॉन में बी, और इस तरफ जब मैं सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा सी प्लस डी अपॉन में डी, बन गया। एक बार मैंने प्लस किया, अब इसी को मैं क्या कर रहा हूं, इस तरफ ले रहा हूं। क्या था मेरा, ए अपॉन में b equals to C upon में डी था। अब इस बार मैं पता है क्या कर रहा हूं, इस बार मैं इसमें से एक माइनस कर रहा हूं, एक माइनस कर दिया, एक माइनस कर दिया। जब मैं माइनस करूंगा तो a माइनस बी अपॉन में b आ जाएगा equals to c minus d upon में क्या आ जाएगा, d आ जाएगा। This is equation number one and this is equation number two. और जब हमने इक्वेशन नंबर वन में डिवाइड किया किससे, इक्वेशन नंबर टू से, इक्वेशन नंबर वन में इक्वेशन नंबर टू से आप डिवाइड करोगे तो क्या होगा, इसके अपॉन में ये आ जाएगा तो b से b कट जाएगा, क्या बन जाएगा ये a प्लस बी अपॉन में a माइनस बी। और जब इसके डिवाइड में ये करेंगे तो यहां क्या बन जाएगा, c प्लस डी अपॉन में c माइनस डी। और यही आपका क्या सॉरी कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल था या नहीं था, यही था ना। तो एक्चुअल में क्या होता है, एक बार हमें प्लस करना होता है और एक होता है डिविडेंडो। बात समझ।
इसमें चेंज की, इसमें चेंज हुई है क्या? देखो वॉइस देखो, एक बार वॉइस देखो, क्या वॉइस आ रही है अब? ठीक है, ओके क्लियर है, वॉइस आ रही है सभी को, नो इश्यूज। ठीक है, मैं वापस स्क्रीन पर आ जाता हूं एक बार। यस प्लीज एक बार बताइए साउंड अब आ गया है? आई एम रियली सॉरी, ध्यान नहीं दिया। एक्चुअली क्या है, पढ़ाने में इतना बिजी हो जाते हैं यार, ये कमेंट्स देख नहीं पाते हैं। ठीक है, कोई नहीं, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, एक बार फिर से बता देता हूं मैं, आवाज नहीं गई होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है बेटे, कोई बात नहीं। हमने क्या किया, अब आवाज बिल्कुल क्लियर आ रही है, कोई इशू नहीं है। कोई नहीं, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। ठीक है, ओके। तो मैंने कहा था बेटे, मैंने कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल लगाया। क्या मैंने न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर को ऐड किया। जब बेटे इसमें इसको ऐड करोगे, आपको भी पता है कि a प्लस बी में जब हम a माइनस बी ऐड करते हैं तो माइनस बी और प्लस बी कट जाता है, टू ए बन जाता है। तो यहां पर भी सेम प्रोसेस हो रहा है। क्या हो रहा है, यहां पर भी सेम प्रोसेस यही हो रहा है। तो क्या करेंगे हम, यहां पर कितना आ जाएगा, टू साइन थीटा। और ऐसे ही जब हम यहां पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को ऐड करेंगे तो इक्वल में कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। अब न्यूमरेटर में से डिनोमिनेटर को जब माइनस करोगे तो आप यहां पर क्या आ जाएगा, टू कॉस थीटा, और अपॉन में पांच में से चार जाएगा, कितना आ जाएगा बेटे, एक। टू से टू कैंसिल आउट हुआ, साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा क्या बन जाएगा, टेन थीटा, और टेन थीटा की वैल्यू क्या आ गई बेटे, नाइन। और टेन थीटा की वैल्यू जैसे ही हमने यहां पर पुट की, नाइन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, एटी वन, और प्लस वन एटी टू, और नीचे माइनस होगा तो कितना आ जाएगा, एटी, कैंसिल आउट किया फोर्टी वन आ जाएगा, और ये कितना आ जाएगा, forty. So answer will be forty one upon में फोर्टी। क्लियर, कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और भी है आपके सामने, ये रहा आपका सिंपल सा क्वेश्चन। चलिए इसको करिए।
Rinki, Lucky, Manisha, I am really sorry बेटे, पता नहीं चल पाता रियली, पढ़ाते टाइम ना ऐसा महसूस ही नहीं हो पाता कि वॉइस चली गई है। जब आप लोग कमेंट ध्यान से देखे तब मुझे पता चला। ये एक क्वेश्चन आपके सामने, एक बार हम वही स्टूडेंट वाली अप्रोच और एक बार हम कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। हमें क्या चाहिए, कॉट थीटा चाहिए। देखो कॉट थीटा निकालते हैं, देखो कैसे निकलेगा। आप सबसे पहले वन अपॉन वन कह सकते हो। आप बोलोगे सर ये तो प्रोपोर्शन में नहीं है, प्रोपोर्शन बना सकते हो। डिनोमिनेटर में जब भी आपको कुछ डालना हो तो वन डालो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि किसी भी नंबर को वन से डिवाइड करेंगे वही नंबर हमारे पास वापस आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो यहाँ क्या आ जाएगा, two sine theta minus cos theta, और इक्वल में क्या आ जाएगा, cos theta plus sine theta आ जाएगा। कॉस को एक तरफ कर लो, साइन को एक तरफ, इधर भेजोगे तो क्या आ जाएगा, टू कॉस थीटा, और इसको इधर भेजोगे तो यहां पर सिर्फ क्या बचेगा, साइन थीटा। आपको क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए, कॉट थीटा चाहिए। क्या चाहिए आपको, कॉट थीटा। तो कॉट थीटा क्या होता है बेटे, कॉस अपॉन में साइन होता है। तो मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, कॉस लगा देता हूं, मैं कॉस से डिवाइड कर देता हूं। जब कॉस से डिवाइड करूंगा, सॉरी साइन से डिवाइड कर देता हूं, कॉस से नहीं साइन से। ये क्यों ऐसा हो जाता है, किससे डिवाइड करेंगे हम, यहां पर क्या आया था हमारे पास, ठीक है, आ, हाँ इस तरफ शिफ्ट किया था, यहां पर बचा हमारे पास साइन थीटा और उस तरफ हमारे पास क्या बचा था, टू कॉस थीटा। आपको डिवाइड करना है साइन थीटा से। जब साइन थीटा से आप डिवाइड करोगे, sine theta divided by sine theta, ठीक है, साइन से साइन कट गया, यहाँ वन बचेगा, डिवाइडेड बाई टू, यानी कि कॉट थीटा की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी, वन बाई टू। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, कॉट थीटा पूछा है, वन बाई टू, यानी कि ए ऑप्शन आपका आंसर बन जाएगा। एक बार इसकी स्क्रीन घुमा दीजिए कैमरे की। शुभम, लकी, सुरभि, विवेक शर्मा, समझ आ रहा है? चलिए, जो फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। आ जाइए इसमें हम लगा के देखते हैं क्या, अब हम इसमें लगाकर देखते हैं अपना कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल, ठीक है। कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल लगाते हैं। ऊपर वाले में से नीचे वाले को क्या करेंगे, पहले प्लस करेंगे। जब ऊपर वाले में नीचे वाले को जब आप प्लस करोगे तो कॉस से कॉस कट जाएगा, two sine theta plus sine theta कितना हो जाएगा, थ्री साइन थीटा, कितना आ जाएगा, थ्री साइन थीटा आ जाएगा, ठीक है। जब ऊपर वाले में से इसको माइनस करोगे तो क्या होगा, देखो जब ऊपर वाले में से इसको माइनस करोगे तो two sine theta minus cos theta minus cos theta minus sine theta, तो two sine theta sine theta cut के कितना आ जाएगा, सिर्फ एक साइन थीटा बचेगा, ठीक है। उसके साथ cos theta cos theta total कितना हो जाएगा, माइनस का टू कॉस थीटा, है ना। क्या कर रहा है, ऊपर वाले में से नीचे वाले को माइनस करेंगे, two sine theta minus cos theta minus cos theta minus sine theta, cut गया, साइन थीटा बचेगा और ये माइनस का कॉस थीटा। ऐसे ही जब आप वन अपॉन वन लगाओगे तो ऊपर वाले में प्लस और यहाँ क्या आ जाएगा जीरो। अब यहीं पर एक छोटी सी चीज जो मुझे समझानी थी वो ये थी कि बेटे हमेशा ध्यान रखें जो टर्म ऊपर हो वही टर्म नीचे होना चाहिए, उतना ही तो आपका कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल बहुत आसानी से लगेगा। यहां क्यों नहीं लगा, देखो जब आपने one upon one plus one किया टू हो गया, वन में से वन माइनस करोगे जीरो, और किसी के भी अपॉन में जीरो आता है, यहां पर ये कॉन्सेप्ट है इसीलिए इस क्वेश्चन को डाला गया है, तो वो क्या बन जाता है बेटे, इन्फानाइट बन जाता है। क्या बन जाता है, इन्फानाइट। और किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के सामने इन्फानाइट आप सॉल्व नहीं कर सकते हो, इसीलिए इसको हम यहां पर कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो रूल नहीं लगाएंगे, ध्यान रखना, ठीक है। जहां पर इस तरीके का एरर आए ध्यान रखना, छोटी छोटी चीजों को समझना आपके लिए जरूरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे आते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, देखो क्या यहां पर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लग सकता है, अगर लग सकता है लगा के मुझे आंसर बताइए, option one, option two, option three, option four, please जल्दी से कमेंट करके बताइए आंसर क्या है आपका। आपके लिए होमवर्क है, होमवर्क नहीं बल्कि अभी यहीं करना है, क्लास वर्क है, करो फटाफट जल्दी से निकालो आंसर, निकाले। साइन थीटा की वैल्यू आपको निकालनी है, साइन थीटा, साइन थीटा क्या होगा, लगाइए सेक थीटा, ऊपर बचेगा टू सेक थीटा और नीचे बचेगा टू टेन थीटा, और पांच और तीन आठ, पांच में से तीन गया दो, ये कट गया, दो से कट जाएगा चार बार। सेक थीटा को वन अपॉन कॉस थीटा लिख सकता हूं और टेन थीटा को साइन थीटा अपॉन में क्या लिख सकता हूं, कॉस थीटा। बेटा दूर वाला दूर वाले के पास जाएगा और पास वाला पास वाले के पास जाएगा। जब दूर वाला दूर वाले के पास जाएगा ये कट जाएगा, वन अपॉन साइन थीटा जो आएगा वो फोर आएगा, लेकिन आपको सिर्फ साइन थीटा चाहिए तो साइन थीटा इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, one by four. So answer will be A option. ठीक है, क्या होगा, ए ऑप्शन आपका आंसर होगा। शुभम, लकी, ग्रेट भाई, ऋषु कुमारी का आंसर आ गया है। और कोई, सभी को आंसर सभी को करना है यार, आंसर से पीछे मत भागा करो, practice makes a man perfect. तुम करोगे तब तुम्हें आएगा, हम करेंगे, हम तो दिन भर यही करते हैं, हमारा काम ही यही है, समझ रहे हो ना, चौबीस घंटे हमारा यही काम है, तो ध्यान दो। सर मैथ मैनिया वाले चैनल का क्या हुआ बेटे, उस पर भी क्लासेस शुरू हो रही हैं, एक दो दिन के अंदर उस पर भी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। मॉर्निंग में मैं रखूंगा उसको सात ए एम का मैंने बैच सोचा है कि सुबह सात बजे या नौ बजे, सॉरी सुबह नौ बजे मैं उसका बैच रख रहा हूँ, और एक शाम को आठ नौ बजे, सुबह नौ बजे और शाम को नौ बजे। थोड़ा सा डिले चल रहा है, कोई इशू नहीं है, वो भी चलेगा। बाकी यहाँ पर तो मैं रेगुलर क्लासेस दे ही रहा हूँ। चलो ये क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, ये आपके cgl में आया हुआ क्वेश्चन है और वो भी मेंस में।
कब का? 2016 का, 2016। चेक कर लेना, cgl मेंस 2016 का क्वेश्चन है ये, ठीक है, चेक कर लो फटाफट। X की वैल्यू cos थीटा अपॉन में 1 माइनस साइन थीटा, और तब बताइए cos थीटा अपॉन में 1 प्लस साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी। हमेशा क्वेश्चन की अप्रोच को समझा करो कि क्वेश्चन को अप्रोच कैसे किया जाए। X की वैल्यू दे रखी है आपको, कितनी दे रखी है? दे रखी है cos थीटा अपॉन में 1 माइनस साइन थीटा, ठीक है, ये दे रखा है, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब हमें यहां पर क्या करना है, आपको चाहिए क्या? आपको ऊपर तो cos थीटा चाहिए, लेकिन नीचे 1 प्लस साइन थीटा चाहिए। क्या चाहिए? 1 प्लस साइन थीटा। अगर नीचे 1 प्लस साइन थीटा चाहिए तो मल्टीप्लाई कर दो ना 1 प्लस साइन थीटा से। आपने नीचे मल्टीप्लाई कर दिया तो आपको इसको बैलेंस करने के लिए ऊपर भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। करना पड़ेगा कि नहीं? बिल्कुल करना पड़ेगा, ठीक है। आपने नीचे कर दिया मल्टीप्लाई, ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये क्या हो गया? X। क्या हो गया? X। अब समझिएगा ध्यान से, नीचे मल्टीप्लाई तो आप कर चुके हो, ऊपर भी आप मल्टीप्लाई कर चुके हो, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? X की वैल्यू आ जाएगी, ध्यान से समझिएगा, x की वैल्यू ये नीचे क्या बना? 1 minus sine theta, 1 plus sine theta क्या होता है बेटे? 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा होता है, और 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है? Cos square theta. तो नीचे आपका क्या बन गया? Cos square theta. ऊपर क्या है? Cos theta 1 plus sine theta. तो क्या मैं एक स्क्वायर से ये गायब कर सकता हूं? X की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास? 1 प्लस साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा आ गई। लेकिन आपको कॉस थीटा अपॉन में 1 प्लस साइन थीटा चाहिए, तो जब आप इसको इंटरचेंज करोगे, इन्वर्स करोगे, तो इसका यानी कि इसकी जो वैल्यू आएगी क्या 1 अपॉन एक्स नहीं आ जाएगी? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी ऑप्शन हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, बोलिए हाँ या ना, समझ में आया? बिल्कुल तरंग, हमें रैशनलाइज ही करना था इसको और हमने इसको रैशनलाइज ही किया है बेटे, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया सभी को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन, देखो कहां पूछा गया, cgl मेंस 2016 में, 16 में, cgl मेंस 2016 में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन अच्छा है, चलो करो, निकालो answer. R sine theta is equals to 1, R sine theta की वैल्यू क्या दे रखी है आपको? 1 दे रखी है। आर कॉस थीटा की वैल्यू क्या दे रखी है आपको? रूट थ्री दे रखी है। आपको क्या पूछा है? Root three tan theta plus one. क्या दिख पा रहा है सभी को स्क्रीन पर? अगर किसी को नहीं दिख रहा है तो भाई बता दीजिएगा, ये लीजिए अब दिख रहा होगा सभी को, ठीक है, नो प्रॉब्लम। अब मुझे बताइए, आपको यहां पर यह चीज चाहिए, रूट थ्री नोन है, सिर्फ अननोन क्या है, टेन थीटा अननोन है। क्या अननोन है, टेन थीटा अननोन है, तो टेन थीटा निकाल लो ना, बड़ा सिंपल है। कैसे, r sine theta is equals to one दे रखा है, r cos theta root three दे रखा है। क्या हम अगर डिवाइड कर दें इसको तो r sine theta is equals to हमारे पास वन है, divided by r cos theta करेंगे और इक्वल्स टू क्या दे रखा है हमको, यहाँ पर रूट थ्री दे रखा है, ठीक है, दो इक्वल नहीं लगाएंगे। आर से आर कट गया, sine theta upon cos theta क्या हो जाएगा, टेन थीटा, और टेन थीटा की वैल्यू कितनी दे रखी है, वन बाई रूट थ्री। यहां रख दीजिए root three multiply one by root three plus one, ये कट गया, एक और एक कितना आ जाएगा आंसर, दो। तो आंसर कितना हो जाएगा इसका बेटे, दो हो जाएगा, ठीक है। चलिए ऋषु कुमारी का आंसर वन बाई एक्स आ गया था, बहुत सही। देख पा रहे हो सभी लोग, स्क्रीन पर दिख रहा है आप लोगों को आंसर? कोई दिक्कत है तो प्लीज जरूर बताइएगा। अब तो वॉइस बिल्कुल ठीक आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए भाई, वीडियो को लाइक करते हुए चलिए। जो लोग फर्स्ट टाइम आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेटे, ये चैनल आगे चल के ना इस इंडिया का नंबर वन चैनल बनने वाला है, क्योंकि जिस हिसाब से हमारे टीचर्स मेहनत करते हैं, हमारी बैक एंड टीम मेहनत करती है ना, वो हंड्रेड परसेंट आपको टॉप में लेकर आने वाले हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपका स्क्रीन पर आपके, निकालो। Seven sine square theta, seven sine square theta की value, sorry seven sine square theta plus three cos square theta is equals to आपको क्या दे रखा है, फोर, ठीक है। अगर मैं इसमें से चार और तीन को ब्रेक कर दूं तो चार sine square theta plus three sine square theta और थ्री कॉस स्क्वायर थीटा में से तीन कॉमन ले लो तो sine square theta plus cos square theta क्या हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, ब्रेक कर सकता हूं भाई। सात टॉफियां हैं मेरे पास, चार इसको दे दी, तीन उसको दे दी, तो हमारे पास बच गई कितनी, ठीक है, इक्वल्स में क्या होगी फोर, ये हो गया वन, तीन को उधर भेजोगे ये आ जाएगा one, four sine square theta, four को भी इसके नीचे डिवाइड कर दो तो साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, वन बाई फोर, तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी बोलो, वन बाई टू। अगर साइन थीटा की वैल्यू वन बाई टू आ गई, आपको क्वेश्चन में क्या पूछा गया है बोलो, आपको क्वेश्चन में क्या पूछा है, टेन थीटा। तो दो तरीके हैं, या तो आप चेक कर लो ये वैल्यू किसकी होती है, तो ये थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है, तो टेन थर्टी क्या होता है, one by root three, so answer will be one by root three, A option. Clear है सर? आपको अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पर ढूंढ रहे थे बेटे, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन तो मैं एक साल से ज्यादा हो चुका उसको लीव किए हुए, आराम से एक साल होने वाला है या एक साल हो चुका है।
डिफेंस अड्डा 24/7 एक अकेला ऐसा चैनल था जिसको मैंने जीरो से स्टार्ट किया था, और इतने गट्स थे हमारी टीम में, इतनी अच्छी टीम है हमारी कि उसको जब हमने लीव किया था वो चैनल 86,000 सब्सक्राइबर्स पे था विद इन 6 मंथ्स, और सिर्फ आपके सपोर्ट की वजह से। तो अब आपको वैसा ही सपोर्ट यहाँ पर भी दिखाना है और इस चैनल को भी ग्रो कराना है। ये टोटली मेरा सेटअप है, ये मेरा चैनल है और ये मेरा खुद का कैंपस है, ठीक है ना। तो इसको भी आप सपोर्ट करो जितना ज़्यादा हो सके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक्स साइन थीटा यहाँ मल्टीप्लाई है, ठीक है, एक्स साइन थीटा, एक्स तो एक्स रहेगा, साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी कितना होता है बेटे, रूट थ्री बाई टू होता है। साइन सिक्सटी कितना होता है, root three by two. Tan thirty one by root three equals to sec sixty, sec sixty कितना होता है, देखो कॉस सिक्सटी होता है वन बाई टू, तो सेक सिक्सटी कितना हो जाएगा, सिर्फ टू हो जाएगा क्योंकि इनवर्स होता है। कॉट 45 कितना होता है बेटे, वन होता है। इससे ये कैंसिल आउट हुआ, यहां बचा दो, तो x की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, चार। सो आंसर will be four. ये बेसिक बेसिक क्वेश्चंस हैं जो आपके वैल्यूज, मैंने बोला ना ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज के ऊपर क्वेश्चन है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, यहां पर भी वैल्यूज हैं, ये आप खुद से करेंगे, इसको होमवर्क में डाल लीजिए इस क्वेश्चन को, हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट और मुझे आज बताना है क्वाड्रेंट्स के बारे में, तो मैं आज क्वाड्रेंट्स को बताऊंगा। इसका आंसर आपको कमेंट करना है क्लास के तुरंत बाद, सभी को वीडियो खत्म होते ही इसका आंसर कमेंट करना है, ठीक है। चलो, और बाकी कोई दिक्कत आएगी तो मुझे बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ चीजें आप लोगों को समझाना चाहता हूं। वो क्या चीजें हैं, चलिए देख लेते हैं एक बार। ये हमारे क्वाड्रेंट्स होते हैं। अब ये क्वाड्रेंट्स कहां से बनकर आते हैं, तो बेटे एक सर्कल को चार इक्वल पार्ट में डिवाइड करना, एक सर्कल पूरा 360 डिग्री का होता है, हमने इसको चार इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया पूरे सर्कल को। जब एक पूरे सर्कल को हमने चार इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया तो बेटे ये भी आपका 90 हो जाएगा, ये भी आपका 90 हो जाएगा, ये भी आपका 90 हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा, ठीक है। इसको हम एक्स एक्सिस बोलते हैं, इसको वाई एक्सिस बोलते हैं, इसको एक्स डैश एक्सिस बोलते हैं या नेगेटिव, नेगेटिव एक्स एक्सिस, ठीक है। और इसको हम वाई डैश एक्सिस बोलते हैं, ठीक है, यानी कि ये वाई की वाई एक्सिस का नेगेटिव साइड है, ओके। अब सुनिए ध्यान से, मैं दो तीन चीजें आपको बताऊंगा। आप लोगों ने बचपन से एक चीज पढ़ी है, क्या पढ़ा है? आप लोगों से कोई पूछ लेता था बताइए साइन 90 माइनस थीटा कितना होता है, साइन 90 माइनस थीटा कितना होता है, तो आप बोलते थे कॉस थीटा।
आपसे पूछा जाता था tan 90 प्लस थीटा कितना होगा, तो आप क्या बोलते थे, बोलो क्या बोलते थे, माइनस कॉट थीटा या प्लस का कॉट थीटा? बताओ जरा मुझे कमेंट करो। Very good afternoon Manisha, Yogesh, late हो गए आज तुम। tan 90 प्लस थीटा क्या होगा, माइनस कॉट थीटा होगा या प्लस का कॉट थीटा होगा? कंफ्यूजन होगा आप लोगों को, लेकिन अभी सिर्फ और सिर्फ मुझे 15 मिनट दीजिए, 15 मिनट के बाद मैं आपका ये सारा कंफ्यूजन जो है वो दूर कर दूंगा। देखो कैसे। सबसे पहले एक छोटी सी चीज समझ लीजिए, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, ये सेकंड क्वाड्रेंट होता है, ये थर्ड क्वाड्रेंट होता है और ये होता है आपका फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक है, फर्स्ट क्वाड्रेंट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, चार क्वाड्रेंट्स बना लिए, चार चतुर्थांश हमने यहां पर बना लिए। जब इसमें चार चतुर्थांश बन गए तो अब फर्स्ट वाले क्वाड्रेंट में सारे ही पॉजिटिव होते हैं, ऑल कैसे होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। सेकंड वाले क्वाड्रेंट में एस, ए, एस, टी और सी इसी तरीके से पढ़ते थे। एस का मतलब हो गया साइन थीटा और साइन का इनवर्स यानी कि कॉसेक थीटा, ये पॉजिटिव होंगे, बाकी सब नेगेटिव होंगे। इसमें टेन थीटा पॉजिटिव होगा और कॉट थीटा पॉजिटिव होगा, बाकी सब कैसे होंगे, नेगेटिव। लास्ट वाले में कॉस थीटा और सेक थीटा पॉजिटिव होंगे और बाकी सब क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। पहले तो आप इसको नोट कर लीजिए, इतना जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं स्क्रीन से आउट हो जाता हूं जरा दो मिनट के लिए, यहीं पर हूं मैं, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पहली चीज मैंने क्या बताया, ए एस टी सी, हिंदी वाले इसको अष्टक भी बोल के याद कर लेते हैं, इंग्लिश वाले एड शुगर टू कॉफी या ओल्ड स्कूल टू कॉलेज, इस तरीके से याद कर लेते हैं। लेकिन क्या आप लोगों ने, हाँ, माइनस कॉट थीटा, योगेश, मनीषा और ऋषु, बहुत अच्छे। अब थोड़ी सी खुराफात, मेरी आदत है, ठीक है। तो फर्स्ट वाले क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव होते हैं, सर हमें कैसे पता चलेगा? सर सेकंड वाले क्वाड्रेंट में साइन थीटा और कॉसेक थीटा पॉजिटिव होता है, सर हमें कैसे पता चलेगा? थर्ड वाले क्वाड्रेंट में सर कॉस सॉरी कॉट और टेन पॉजिटिव होता है, हमें कैसे पता चलेगा? कॉस थीटा और सेक थीटा पॉजिटिव होता है, सर हमें कैसे पता चलेगा? बड़ा सवाल, हम कैसे माने सर? चलो उस पर भी जिक्र करेंगे, लेकिन पहले जो जो मैं बता रहा हूं उसको समझ लीजिए। पहली चीज आपने क्या सीखा, कौन से क्वाड्रेंट में क्या क्या पॉजिटिव है और क्या क्या नेगेटिव है, पहली चीज आपने सीख ली। अब आइए नंबर टू, नंबर टू में आपको याद रखना है 90 डिग्री, 270 डिग्री पर यहां पर हम रिवर्सल लगाते हैं। अब ये रिवर्सल क्या है वो भी मैं बताऊंगा। दूसरा 180 डिग्री और 360 डिग्री पे हमारा नो चेंज होगा, कोई चेंज नहीं होगा। दूसरा, अब मैं तुम्हें ये वो बता रहा हूं जो आपको नॉर्मली यूट्यूब पर देखने को नहीं मिलेगा। ये एक्चुअल में क्या है, ये ऑड मल्टीपल्स है ऑफ 90 डिग्री, 90 डिग्री के ऑड मल्टीपल्स हैं। अब ऑड मल्टीपल्स 90 का एक, दूसरा 93 जा, ये क्या है, ये 90 इंटू वन है। ये क्या है बेटे, 90 इंटू थ्री है। आगे 90 इंटू फाइव भी आ जाए, 90 इंटू सेवन भी आ जाए, ये सब क्या है, ऑड मल्टीपल्स हैं। देख लो ध्यान से। तो जितने भी ऑड मल्टीपल्स आएंगे 90, 270, 450, 630, ये सभी में क्या लगेगा, रिवर्सल लगेगा। और जितने भी इवन मल्टीपल्स होंगे, इवन मल्टीपल्स ऑफ 90, उनमें सभी में नो चेंज होगा। क्यों, क्या, कैसे, सभी का जिक्र होगा, डोंट वरी, ठीक है। तो एक दो चीजें बताई, क्या बताया? सबसे पहली चीज मैंने आपको बताई है कि आपको यह याद होना चाहिए क्या पॉजिटिव और क्या नेगेटिव है, पहली चीज। दूसरी चीज मैंने आपको बताई है कि किस पर रिवर्सल लगेगा और किस पर नहीं लगेगा। अब बात कर लेते हैं हम रिवर्सल की। रिवर्सल किस पर लगेगा और रिवर्सल होता क्या है? तो रिवर्सल लगाना है किस किस में, देखो एंगल्स के बेसिस में साइन थीटा चेंज होता है कॉस थीटा में और कॉस थीटा चेंज हो जाएगा साइन थीटा में, अगर रिवर्सल लगाना होगा तो। टेन थीटा का रिवर्सल होता है कॉट थीटा और कॉट थीटा का रिवर्सल होता है टेन थीटा। सेक थीटा का रिवर्सल, सेक थीटा का रिवर्सल कॉसेक थीटा होता है और कॉसेक थीटा का रिवर्सल क्या होता है, एंगल के बेसिस पर सेक थीटा होता है। ये आपके रिवर्सल है। इतना समझ लिया? अब मैं सब कुछ सिखा सकता हूं आपको, सब कुछ आप जो पूछेंगे वो मैं आपको बता सकता हूं। आपने अभी थोड़ी देर पहले मैंने पूछा था कि टेन नाइंटी प्लस थीटा क्या होगा, <coughs> सॉरी, तो मुझे बताइए, मैं 90 प्लस की बात कर रहा हूं, यहां पर जितने भी एंगल होंगे, मैंने कहा मुझे बताइए 45 डिग्री कहां है, आप बोलेंगे सर फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। क्यों? क्योंकि 90 से कम है और 0 टू 90 यानी कि ये 0 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, ये 180 डिग्री है और ये आपका 270 डिग्री है और ये आपका क्या है, 360 डिग्री है यहीं पर।
तो जीरो से 90 के बीच में 45 होगा। मैंने कहा 36 बताइए, तब भी आप कहेंगे इसमें होगा। मैंने कहा 90 माइनस थीटा, अगर 90 में से घट रहा है, कम हो रहा है, तो पहले क्वाड्रेंट में होगा। मैंने कहा 90 प्लस थीटा बताइए कौन से क्वाड्रेंट में होगा, आप कहेंगे सर 90 से प्लस होकर आप सेकंड क्वाड्रेंट में जा चुके हैं। मैंने कहा मुझे ये बताइए 75 डिग्री कहां होगा, आप फिर बोलेंगे 90 से कम में आ गए हो सर, फिर दोबारा हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गए। मैंने कहा आप मुझे 105 डिग्री, 105 डिग्री बताइए, आप कहेंगे सर 90 प्लस में जाएगा। क्लियर? मैंने कहा 180 डिग्री माइनस थीटा बताइए, आप बोलेंगे सर 180 यहां खत्म हो चुका है, 180 में से माइनस कर रहे हो तो 100% सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा। तो पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि जिस एंगल की बात हो रही है वो कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, पहली चीज तो ये। ठीक है, जब पता चल गया कि कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है तो वहां से हमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चीजें पता चल जाती हैं, क्या प्लस का रह गया और क्या नेगेटिव रह गया। ठीक, अब आइए हमारे क्वेश्चन पे। tan theta, tan 90 plus theta, तो tan 90 प्लस थीटा अगर पूछा गया है, मुझे एक बात बताइए, 90 प्लस सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में सिर्फ साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है, तो ये 10 है, तो यहां पर क्या लगा देंगे, नेगेटिव लगा देंगे। और चूंकि यहां 90 लिखा हुआ है, चूंकि यहां क्या लिखा है, 90 लिखा है, और मैं 90 में आपको क्या बता चुका हूं, 90 में आपको बता चुका हूं आपको लगाना है रिवर्सल। तो रिवर्सल किसका, भाई रिवर्सल होगा tan थीटा का, तो tan थीटा, tan थीटा का रिवर्सल कॉट थीटा होता है, यानी कि अब मैं यहां पर क्या लिख सकता हूं, कॉट थीटा लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, बोलो हाँ या ना। बन गया tan 90 प्लस थीटा क्या हो गया, माइनस का कॉट थीटा हो गया या नहीं हो गया, बोलो हाँ या ना। ठीक है, ओके। अभी मैंने पूछा आपसे कि मुझे बताइए कॉसेक, कॉसेक क्या 270 डिग्री माइनस थीटा क्या होगा, तो आप बहुत आसानी से बता सकते हो सर 270 से कम, 270 से कम, मैंने यहां पर थीटा गलत ले लिया क्योंकि ऑलरेडी एंगल चल रहा है आगे, तो कॉसेक लगाएंगे सर, कॉसेक 270 माइनस थीटा। अच्छा कॉसेक 270 माइनस थीटा मुझे बताइए 270 है, रिवर्सल लगेगा कि नहीं लगेगा? लगेगा। क्यों? क्योंकि 90 और 270 ये दोनों ऑड मल्टीपल्स हैं, किसके? 90 के। तो बेटे कॉस, पहली चीज तो ये देखो कौन से क्वाड्रेंट में, ये आ गया हमारे थर्ड क्वाड्रेंट में, 270 से बैक गए हम, 270 से बैक जाने पर हमारा कौन सा क्वाड्रेंट है, थर्ड, और थर्ड क्वाड्रेंट में ए एस टी, टी का मतलब 10 और 10 का इनवर्स कॉट, ये दोनों पॉजिटिव होंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, नेगेटिव, और 270 की वजह से कॉसेक जो है चेंज हो जाएगा सेक में, तो यहां पर कितना आ जाएगा, माइनस का सेक थीटा। क्या अब आप लोग बना सकते हो यहां तक, बोलो हाँ या ना? गुड, शाबाश, चलो बना सकते हो तो मुझे और थोड़ा सा बना के दिखाइए सभी लोग। क्या पूछना चाह रहा हूं मैं यहां से, मैं आप लोगों से पूछूंगा, मुझे बताइएगा tan टेन 270 प्लस थीटा, एक तो ये बताइए, और मुझे बताइए कॉस 180 प्लस थीटा कितना होगा, और मुझे बताइए लोग कॉट 360 माइनस थीटा कितना होगा। ये तीनों के आंसर मुझे अभी बताइए आप लोग जल्दी से। अच्छा, वीडियो को लाइक नहीं किया अभी काफी लोगों ने, प्लीज वीडियो को लाइक करो और जो फर्स्ट टाइम आ रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करो, बहुत डीप नॉलेज। अभी तो क्वाड्रेंट्स में मैंने अभी ये नहीं बताया कि ये सब क्यों होता है, मैं सभी का जिक्र करूंगा, रिवर्सल क्यों होता है क्यों नहीं होता है, सभी की बात करेंगे, ठीक है। तो पहले एक बार जल्दी से आप लोग क्या करें, इसका निकाल लो। लुम्बिया स्टार, अरे नाम तो सही रख लिया करो यार, ये तुम्हारा नाम अच्छा, तुम्हारे घर वालों ने इतने प्यार से इतना अच्छा नाम रखा होगा, तुम क्या लिख के घूम रहे हो लुम्बिया star. Hmm Tarang Chaurasia, great, minus cot theta. देखो 270 प्लस थीटा चला गया फोर्थ क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉट, कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं, टेन की वजह से ही क्या हो जाएगा नेगेटिव। 270 लगाए तो टेन का इनवर्स क्या हो जाएगा माइनस का कॉट थीटा, रिवर्सल लग गया। 180 में तो नो चेंज रहेगा, तो कॉस का तो कॉस आ जाएगा यहां पर, तो पहले कॉस थीटा। अब प्लस या माइनस चेक कर लो, 180 plus third quadrant, third quadrant में टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं तो ये क्या हो जाएगा नेगेटिव हो जाएगा, माइनस का कॉस थीटा, ठीक है। सर क्लास की टाइमिंग क्या है? क्लास की टाइमिंग बेटे सुबह 9 बजे से स्टार्ट होती है क्लास और दोपहर में 2 बजे तक चलती है। ये हमारा SSC का बैच है, ठीक है। और शाम को 5 बजे से हम स्टार्ट करते हैं और शाम को 9 बजे तक हमारी क्लास चलती है यूपीएसआई की, ठीक है। किसकी? यूपीएसआई की। तो ये दो बैचेस अभी हमारे चल रहे हैं, टोटल 9 घंटे के बैचेस हैं। 5 घंटे हम आपको सुबह पढ़ाते हैं और 4 घंटे हम आपको शाम को पढ़ा रहे हैं, ठीक है। चलो थर्ड वाले को देख लो, 360 माइनस थीटा चला गया फोर्थ क्वाड्रेंट में, कॉट नहीं पॉजिटिव होगा, ये नेगेटिव होगा। 360 की वजह से यहां पर क्या लग जाएगा नो चेंज, और ये क्या आ जाएगा माइनस का कॉट थीटा। क्लियर? चलो अब बात कर लेते हैं हम कि आखिर सबसे पहली चीज तो मैं बता देता हूं आप लोगों को क्यों पॉजिटिव और नेगेटिव, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव क्यों होते हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूं, और सेकंड क्वाड्रेंट में क्यों सिर्फ साइन और कोसेक पॉजिटिव होता है उसके बारे में बता देता हूं। चलिए ये बनाया हमने क्वाड्रेंट, ठीक है, क्वाड्रेंट बना लिया। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये हमारा नेगेटिव हो गया। सभी पॉजिटिव क्यों होते हैं बता रहा हूं आप लोगों को। आप लोग मुझे बताइए साइन थीटा क्या परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस होता है? कॉस थीटा बेस अपॉन में हाइपोटेनस होता है, टेन थीटा परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है, ठीक है ना, यही होता है। चलो मैं बता रहा हूं। अच्छा, ये x की कौन सी एक्सिस है? पॉजिटिव। ये y की कौन सी एक्सिस है? पॉजिटिव। अगर हमारा ये 90 बन रहा है, अगर हम यहां पर एक ट्रायंगल बनाते हैं तो ट्रायंगल के सामने हाइपोटेनस होगा, एक थीटा अगर यहां बना लेते हो तो परपेंडिकुलर ये होगा, बेस ये होगा। अब मुझे एक बात बताओ, base positive, perpendicular positive, hypotenuse हमेशा पॉजिटिव रहेगा। क्यों रहेगा पॉजिटिव? क्योंकि बेटे हाइपोटेनस का स्क्वायर क्या होता है? परपेंडिकुलर का स्क्वायर और बेस का स्क्वायर। जब परपेंडिकुलर कभी नेगेटिव भी होगा तो क्या हो जाएगा? स्क्वायर होने से पॉजिटिव, और बेस कभी नेगेटिव होगा तो स्क्वायर होने से क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। तो जिसकी वजह से हाइपोटेनस हमेशा ही क्या रहता है? पॉजिटिव। अगर परपेंडिकुलर पॉजिटिव, हाइपोटेनस पॉजिटिव, तो साइन थीटा अपने आप फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या रहेगा? पॉजिटिव। ऐसे ही base positive, hypotenuse positive, divide होने पर हमेशा क्या रहेगा? पॉजिटिव। यहां पर ये प्लस का, ये प्लस का, तो यहां से भी क्या आ जाएगा? प्लस का। जब ये तीन प्लस के हो रहे हैं तो इनके इनवर्स अपने आप क्या हो जाएंगे? प्लस के हो जाएंगे। होंगे या नहीं होंगे? बोलो, गलत कह रहा हूं, सही बोल रहा हूं? बोलो, ये बात समझ में आई कि नहीं? योगेश, क्या ये बात सभी को समझ में आई? मैंने क्या बोला? बेस पॉजिटिव, परपेंडिकुलर पॉजिटिव, तो ऑटोमेटिक हाइपोटेनस पॉजिटिव हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? सेकंड क्वाड्रेंट में सिर्फ साइन पॉजिटिव और कॉस पॉजिटिव क्यों होता है? आओ देखते हैं और सिखाते हैं आप लोगों को, ठीक है। मैक्सिमम चीजों का लॉजिक जो आपके लिए जरूरी है वो सारी चीजें मैं आप लोगों को सिखा दूंगा, और जो नहीं है जरूरी उनको मैं सिखाता नहीं हूं, उन पर जोर मैं ज्यादा नहीं भी देता हूं, ठीक है। चलो आ जाओ। सेकंड क्वाड्रेंट में ये आ गया आपका 90, एक बना लिया मैंने ट्रायंगल, ठीक है। ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। यहां बनाया थीटा, ये रहा आपका हाइपोटेनस, थीटा के सामने ये रहा आपका परपेंडिकुलर और ये रहा आपका बेस। अब यहां पर क्या नेगेटिव है? क्या नेगेटिव है? बेस नेगेटिव है, है या नहीं है? बिल्कुल है। साइन थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस, और दोनों ही पॉजिटिव है। दोनों ही कैसे है? पॉजिटिव है, है या नहीं है? हाइपोटेनस हमेशा ही पॉजिटिव रहेगा, चाहे आप इस क्वाड्रेंट में देख लो, चाहे इस क्वाड्रेंट में, कहीं पे भी देख लो, चाहे चारों क्वाड्रेंट में हाइपोटेनस पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। अब जिस जिसमें बेस आएगा वो नेगेटिव हो जाएगा, तो लाल बटे कक्का लिखते हो, लिखते हो, या आप लिखते हो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, लाल बटे कक्का लिखते हो। तो जिस जिसमें बेस यानी कि आधार आएगा, आधार इसमें भी आएगा, इसमें भी आएगा। ये क्या है? कॉस है। ये क्या है? टेन है। और ये क्या है? सेक है। और ये क्या है? कॉट है। तो बेटे सिर्फ क्या बचा? साइन बचा और साइन का इनवर्स कॉस सेक बचा। तो बेटे जब साइन और कॉसेक पॉजिटिव आ रहे हैं तो इसीलिए सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और साइन का इनवर्स यानी कि कॉसेक पॉजिटिव होते हैं, इसीलिए ये दोनों पॉजिटिव होते हैं सेकंड क्वाड्रेंट में। बाकी कॉस नेगेटिव हो जाता है, क्यों? क्योंकि आधार का इस्तेमाल है। आधार का मतलब बेस नेगेटिव है और बेस नेगेटिव होगा तो कॉस को और टेन को और सेक को और कॉट को क्या कर देगा? नेगेटिव कर देगा। इसी तरीके से आप थर्ड क्वाड्रेंट में चेक कर सकते हो, इसमें सिर्फ टेन पॉजिटिव आएगा और कॉट पॉजिटिव आएगा। क्यों आएगा? देखो एक 90 हमने यहां पर भी बना लिया, ये रहा। अब ये नेगेटिव एक्सिस पर बेस नेगेटिव हो गया, परपेंडिकुलर भी नेगेटिव हो गया, सिर्फ हाइपोटेनस पॉजिटिव हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? अब बेस नेगेटिव है, परपेंडिकुलर नेगेटिव है, तो बेस और परपेंडिकुलर इसमें आता है और ये दोनों नेगेटिव नेगेटिव जुड़कर क्या, कट कर क्या हो जाएंगे? पॉजिटिव हो जाएंगे। यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन में बेस पॉजिटिव हो गया और टेन पॉजिटिव हो जाएगा और क्या पॉजिटिव हो जाएगा? कॉट पॉजिटिव हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, समझ में आया किसी को? अरुण कुमार, आरिम चौधरी। तो पहले तो मैंने आपकी समस्या ये दूर कर दी कि क्यों पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं, वो मैंने आपको समझा दिया। अब मैं आता हूं रिवर्सल आखिर क्यों लगता है। तो खुराफात तो हमें करनी रहती है और हम करते ही रहते हैं, आदत है हमारी। किसी को बुरा लगता है तो मुझे फर्क नहीं पड़ता। कई ऐसे बेवकूफ़ हैं, ऐसे नहीं बहुत बेवकूफ़ हैं वो, जो इतना वक्त निकाल लेते हैं। और एक बात ध्यान रखना, क्रिटिसाइज आप उसी को करते हो जो तरक्की की सीढ़ी चढ़ रहा होता है। चलते फिरते किसी आदमी को क्रिटिसाइज करके दिखा देना, नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी हिम्मत ही नहीं होगी। ठीक है, चलो आ जाओ। मैं फिर से एक क्वाड्रेंट बना रहा हूं, बना लिया क्वाड्रेंट, ठीक है। मैंने फिर से एक 90 डिग्री बना दिया, ये 90 डिग्री हो गया, ये थीटा हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा 90 डिग्री माइनस थीटा, क्योंकि एक 90 हो चुका है, एक अगर एंगल थीटा है तो बाकी का बचेगा, इन दोनों का सम भी 90 होता है, तो ये भी क्या हो जाएगा 90 माइनस थीटा। ठीक है, अब अगर मैं इसको x बोलता हूं और इसको y बोलता हूं, तो यहां से जरा cos theta निकालना, cos theta कितना हो जाएगा बताओ। इसको x बोल दिया, इसको y बोल दिया मैंने, और आप इसको भी बोल सकते हो कुछ, आ, इसको मान लो z मान लो, ठीक है, मैंने इसको z मान लिया। Cos theta क्या होता है?
थीटा के सामने परपेंडिकुलर है, ये बेस हो गया, ये हाइपोटेनस। कॉस थीटा होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनस। बेस, बेस कितना है हमारे पास x और हाइपोटेनस कितना है z। तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, x अपॉन में z। ठीक है, अभी मैं आपसे कहता हूं कि जरा मुझे साइन 90 माइनस थीटा निकाल के दिखाइए। क्या निकाल के दिखाइए, साइन 90 माइनस थीटा। तो आप बोलेंगे सर साइन 90 माइनस थीटा यानी कि एंगल यहां चला गया तो परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, परपेंडिकुलर ये हो जाएगा और हाइपोटेनस ये हो जाएगा। तो साइन 90 माइनस थीटा भी क्या हो जाएगा, x अपॉन में z। बेटे ये भी x अपॉन z की वैल्यू है, ये भी x अपॉन z की वैल्यू है। इसका मतलब क्या हुआ, साइन 90 माइनस थीटा क्या बन जाएगा, कॉस थीटा। यानी कि हम कहते हैं sine 90 minus theta equals to क्या आ जाएगा, कॉस थीटा। अब sine 90 minus theta cos theta हो गया, यानी कि साइन का रिवर्सल किसके साथ चल रहा है, कॉस के साथ, और कॉस का रिवर्सल किसके साथ चल रहा है, साइन के साथ। तो इसका प्रूफ ये रहा आपके सामने। बताइए किसी को कोई दिक्कत? हाँ सर जी पापा ये नहीं है <clears throat> अरुण, ये नहीं है, वो कहता है पापा बीड़ी पियोगे? हाँ हाँ बेटा। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले बोल लो, या बोल लो पापा बीड़ी पियोगे? हाँ हाँ बेटा। ठीक है, ये मुझे किसी एक स्टूडेंट ने बताया था। होते हैं खुराफाती टाइप के लोग, ये खुराफाती नहीं होते हैं, ये जो है ना ये क्रिएटिव होते हैं <laughs> और अच्छा लगता है, ऐसा क्रिएटिविटी होना जरूरी है। ओके, तो चलो एक क्वेश्चन कर लेते हैं। एक क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, लेकिन इस क्वेश्चन को करने से पहले अभी मुझे काफी चीजें बतानी है, तो आज की क्लास फिर मैं इतना ही रखता हूँ। एक बार रिंकी जी आप प्लीज आ जाइए, तो उसको स्टॉप कर लीजिए आप क्लास को, है ना। तो आज की क्लास इतना ही रखते हैं, बाकी बताइए सर व्यूज कितने कम क्यों होते हैं? बेटे होंगे व्यूज, क्यों परेशान है, अभी तो शुरुआत हुई है, अभी तो हमने कदम रखा है, व्यूज तो हमारे इतने जाएंगे कि शायद लोगों को मौका ही ना मिले देखने का। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं। अच्छा 2 बजे अभी मैं एक इवेंट लेकर आ रहा हूं, एसबीआई क्लरिकल वैकेंसीज आई हुई हैं 5000, और 5000 वैकेंसीज इस टाइम पे अगर मैं कहूं तो बेटे आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, तो उसको इनकैश कराओ। हमारे साथ अभी हम स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं आप लोगों से कल, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।